संसद से लेकर सड़क तक पक्ष और विपक्ष के बीच घमासान जारी है। विपक्ष pegasus सॉफ्टवेयर से जासूसी कराए जाने, फार्मर बिल को वापस लेने, बढ़ते तेल के दामों पर सरकार को घेर रहा है, तो सरकार अभी भी अपने रुख पर अड़ी हुई है। इस हंगामे के बीच मानसून सेशन के तीसरे हफ्ते की शुरुआत हो गई है, लेकिन संसद का नजारा जस का तस है। विपक्ष या तो संसद से वॉकआउट कर रहा है या तो हंगामे के कारण संसद सत्र ही स्थगित कर दिया जाता है। लेकिन इस दौरान सरकार अपने जरूरी विधेयक कुछ मिनट में ही पास करा रही है। ऐसे में देश के लोकतंत्र के लिए यह कितना ठीक है, अब इस पर बहस होने लगी है। आपको बता दें कि सरकार मानसून सेशन में अब तक नौ विधेयक पार्लियामेंट में पेश कर पास करा चुकी है। फैक्टरिंग रेगुलेशन विधेयक 2021 सिर्फ 13 मिनट में पास। The national institute of food technology entrepreneurship and management bill सिर्फ 6 मिनट में पारित। द मरीन एड्स टू नैविगेशन बिल 2021 40 मिनट में पारित। जुवेनाइल जस्टिस अमेंडमेंट बिल 2021 सिर्फ 18 मिनट में पारित। द इन्सॉल्वेंसी एंड बैकरप्सी कोड bill 2021 सिर्फ 5 मिनट में। इनलैंड वेसल्स बिल 2021 6 मिनट में Loksabha और 33 मिनट में राज्यसभा में पास। द एयरपोर्ट इकोनॉमिक्स रेगुलेटरी अथॉरिटी bill 2021 14 मिनट में। The coconut development board bill 2021 5 मिनट में। The general insurance business अमेंडमेंट bill 2021 सिर्फ 8 मिनट में पारित। ऐसे में संसद में पक्ष और विपक्ष के तमाशे के बीच देश और डेमोक्रेसी दोनों को नुकसान हो रहा है, क्योंकि संसद चलाने का एक मिनट का खर्च लगभग ढाई लाख रुपए आता है। ऐसे में मानसून सेशन में ही करोड़ों रुपए स्वाहा हो चुके हैं। वहीं यदि बात डेमोक्रेसी की करी जाए तो कानून बनाए जा रहे हैं, वो यदि बिना चर्चा या कम चर्चा के पास होते हैं और विपक्ष के बिना पास होते हैं तो मतलब है कि कानून में दूसरे विचार शामिल नहीं है। विधेयक एक बार पारित हो गया और कानून की शक्ल में बदल गया तो इसमें बदलाव लाने में फिर लंबा वक्त लग जाता है। ऐसे में बिल जब कानून का रूप ले लेंगे तो उनका सीधा असर करोड़ों देशवासियों पर पड़ेगा। Bureau report, AB news.